खाराबेरा पुरोहिता गांव में चल रहे ब्लॉक स्तरीय ग्रामीण ओलंपिक का आज आखिरी दिन है और इस अवसर पर, इस समापन समारोह के अवसर पर आज हमारे साथ मौजूद हैं खाराबेरा पुरोहिता के सरपंच साहब भागीरथ जी और भामाशाह सुरेश जी और अन्य नागरिक जो इस गांव के रहने वाले हैं। आइए उनसे बात करते हैं, ये पूरा जो खेल प्रतियोगिता है कैसे रही, इनके अनुभव क्या रहे, क्योंकि पहली बार यह खेल प्रतियोगिता इस स्तर पर इस गांव में आयोजित हुई है जहां तैंतीस ग्राम पंचायतों के बाईस सौ से ज़्यादा खिलाड़ियों ने भाग लिया है। तो साहब, India Tak से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद साहब, आपका भी बहुत बहुत। और
आपके गांव में ये जो प्रतियोगिता आयोजित हुई है पहली बार इस, इस स्तर पर, इसमें ये सामने आया कि भामाशाहों ने भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है, तो एक तरीके से इस खेल ने सभी लोगों को जोड़ने का काम किया है। क्या क्या अनुभव रहे आपके?
जी साहब, जैसे मैं बड़ी बात तो नहीं बोलूं, लेकिन मेरा ये गांव खाराबेरा पुरोहितान वैसे कहो तो बहुत बड़ा भामाशाहों का गांव है। यहाँ पर पाँच दिन जो आयोजन हुआ है, सत्रह अगस्त से लगाकर आज समापन समारोह तक, तो बड़े बड़े भामाशाहों ने बढ़ चढ़ कर सहयोग दिया और सहयोग किया। खाने की व्यवस्था से लगाकर पानी की व्यवस्था से लगाकर मिष्टान भंडार, फल फ्रूट, ऐसी स्थिति आई कि हमारे बी एल ओ साहब को मना करना पड़ा कि भैया फल फ्रूट नहीं भेजे, इतने ज़्यादा स्टॉक हो गए। तो हम भी गर्व महसूस करते हैं कि मैं भी इस गांव का एक नागरिक हूं और मेरा गांव इतना बड़ा भामाशाहों का गांव है। तो बहुत ही सफल आयोजन रहा, ग्रामवासियों का बहुत बड़ा सहयोग रहा और सरपंच साहब का भी बहुत बड़ा सहयोग रहा, हमारे प्रधान साहब हनुमान सिंह जी राजपुरोहित साहब का भी बहुत बड़ा सहयोग रहा। और बहुत गर्व की बात है कि इतना बड़ा सफल आयोजन पहली बार हुआ है ब्लॉक स्तर पर। बाकी आज से पहले आपने कहीं देखा होगा इतना बड़ा आयोजन और इतनी बड़ी सुविधाएं आपको कहीं नहीं मिली होगी। तो बहुत खुशी की बात है और बहुत खुश है हम भी गांव के नाते, और हमारा भी नाम हुआ, हमारे गांव का भी नाम हुआ। और इंडिया टीवी का भी बहुत बहुत आभार जिन्होंने हमारी ये आवाज़ सोशल मीडिया के माध्यम से दूर दूर तक पहुंचाई।
तो इस समय आपने देखा कि कैसे भामाशाहों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और जो बी एल ओ साहब थे उनको ये मना करना पड़ा कि भाई जो व्यवस्थाएं हैं वो सुचारू रूप से चल रही हैं और जो सारी की सारी इस समय प्रबंधन जो भी था स्कूल की तरफ से वो भी काबिल तारीफ रहा। तो सरपंच साहब,
देखिए सर, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि इतना बड़ा आयोजन और उसमें हम भी देख रहे हैं आप पाँच दिन से लगातार अपनी सेवा दे रहे हैं, जन जन तक हमारे ब्लॉक का ये मान आप बढ़ा रहे हैं। तो यही कहना चाहूँगा कि हमारा जो गांव है खाराबेरा पुरोहितान, जैसा कि सुरेश जी ने बताया कि हमारा गांव ब्लॉक लेवल पे नहीं पूरे जोधपुर ज़िले में भामाशाहों के लिए माना जाता है। और इस स्कूल की बात करूं, ये वो विद्यालय है जहां पे एक व्यक्ति ने, श्री गंगा सिंह जी महाराज, गंगा सिंह जी जो दाता थे, हमारे गांव के पूर्व सरपंच थे, उन्होंने अपनी कठोर मेहनत से ये जो ज़मीन है, आप इतनी बड़ी ज़मीन देख रहे हैं, ये स्कूल की ज़मीन जब गवर्नमेंट के हाथ से चढ़ रही थी और इस पर कब्जा हो रहा था गवर्नमेंट का, उस समय उन्होंने मेहनत की, गांव को एक किया, गांव के भामाशाहों को जगाया और इस स्कूल का निर्माण करवाया।
आज वो एक देव के रूप में माने जाते हैं, पूरा गांव उनको पूजता है वो, क्योंकि शिक्षा के क्षेत्र में आज बात करें तो शिक्षा के क्षेत्र में हमारा राजस्थान बहुत पीछे है। हम दू, दूसरे राज्यों में जाए तो बहुत शिक्षित लोग हैं। आज हमारे गांव के बच्चों को इंग्लिश में आप गिनती बोलने को कहो तो वो पहले झिकझिकाते हैं, उनको दस से आगे गिनती बोलने में थोड़ी मायूसी आ, आ जाती है। लेकिन हमारे गांव से बाहर जाए, राजस्थान से बाहर जाए तो फटाफट इंग्लिश बोल लेते हैं। लेकिन शिक्षा के क्षेत्र में आज हमारे लूणी प्रधान कहे, एम एल ए कहे या हमारे गांव के जो भामाशाह हैं उनसे उनकी बात करें तो वो शिक्षा के क्षेत्र में आज बढ़ चढ़ के सहयोग देते हैं। इस विद्यालय को नहीं, शिक्षा के क्षेत्र में किसी भी विद्यार्थी को जब सहयोग की बात आती है तो खाराबेरा पुरोहितान के भामाशाह सहयोग करते हैं और इस बात का मुझे गर्व है। और खेल में भी मैंने देखा कि बहुत से ऐसे ऐसे बच्चे थे, इतने इतने से बच्चे थे जो बड़े बड़े मुस्टंडों से लड़ रहे थे। उन्होंने एक बात साबित की कि उड़, परिंदा उड़ता है आसमान में तो उसको देखते हैं लोग, इतना सा पक्षी पंछी और आसमान तक उड़ता है। वैसे ही बच्चे थे, छोटे छोटे बच्चे जो अपनी पूरा हुनर दिखा रहे थे मुस्टंडों के बीच में भी। और ये गर्व की बात है कि ये ब्लॉक लेवल का ये कार्यक्रम है जो हमारे गांव में हुआ है, खाराबेरा पुरोहितान में हुआ है। और आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इसको जन जन तक पहुंचाया है।
तो जैसा कि आपने सुना कि कैसे यहाँ पे इस खेल प्रतियोगिता के बाद पूरी तरीके से माहौल बदल चुका है। छोटे से बच्चे बच्चे से लेकर भामाशाह तक इस खेल के माध्यम से जुड़े हैं और पूरे ग्रामीण क्षेत्र में इस समय खेल को लेकर जागरूकता बढ़ी है। तो सरपंच साहब, अब आगे की स्थिति क्या रहेगी खेल को लेकर?
बहुत अच्छी रहेगी।
तो सरपंच होने के नाते अब आप इस क्षेत्र में खेल बढ़े, आगे बढ़े, इसके लिए अब आप क्या करने वाले हैं? आपकी तरफ से कोई विशेष आ, कोई शुरुआत?
जैसे सर सरपंच साहब के माध्यम से यही कहना चाहूँगा कि आने वाले समय में बड़ी बड़ी प्रतिभाओं को आगे लाने के लिए खेल को और बढ़ावा देंगे और पास में जो हमारे बड़ा खेल मैदान बना है उसको और डेवलप करा रहे हैं, उसमें सिंथेटिक ट्रैक बना रहे हैं, उसमें जिम इक्विपमेंट लगा रहे हैं, जिससे कि बच्चे अपना शारीरिक व्यायाम करके अपने शरीर को और बढ़िया बनाए और खेल के माध्यम से आगे आगे नाम रोशन करें और गांव का भी नाम रोशन हो। और सरपंच साहब के ये कहना है कि भाई शिक्षा के क्षेत्र में, खेल के क्षेत्र में ग्राम पंचायत खाराबेरा पुरोहितान का नाम अग्रणी रहे, ऐसी हम सब मनोकामना मंगल कामना करते हैं।
तो जैसा कि आपने सुना, अभी इस क्षेत्र में इस खेल प्रतियोगिता के बाद जो मैदान है उसकी स्थिति भी सुधरने वाली है। जिम वगैरह के इक्विपमेंट उपकरण भी लगाए जाएंगे, जिससे जो हमारे खिलाड़ी हैं वो अपनी फिटनेस को बराबर रख के आगे अपने खेल में बढ़ सकें, क्योंकि खेल के लिए फिटनेस को कायम रखना बहुत जरूरी है। सर, आपका नाम?
मेरा नाम उमाराम चौधरी है जी।
तो अब ये जो खेल प्रतियोगिता हुई है, इससे किस तरीके का बदलाव आया है?
सर ये खेल प्रतियोगिता बहुत बदलाव आया है, क्योंकि राजीव गांधी ग्रामीण प्रतियोगिता है जिसने ये गवर्नमेंट ने कदम उठाया है, बहुत बड़ा कदम उठाया है। क्योंकि पहले खेल की भावना सिर्फ ओनली फॉर बच्चों को मिलती थी, आज खेल की भावना आठ से लेकर साठ साल तक के बूढ़े, जैसे नौजवान है, जैसे लेडीज है, हमारे यहाँ पर फिर लेडीज भी रस्सा खासा की दौड़ हुई थी और हमारे दौड़ भी हुई थी, कबड्डी भी खेलती है। आज लोगों को सबको मालूम पड़ा है कि खेल के भावना में हमको भी हिस्सा मिल रहा है। पहले तो खेल की भावना में मान लो बच्चे खेलते थे स्कूल के लिए, तब के आज के खेल की भावना में लेडीज, बड़े बुजुर्ग सबको भी भाग लेना मिल रहा है यहाँ पर। और हम <clears throat> हमारी गांव की टीम के मेन उद्देश्य है, क्योंकि हर साल में कहीं भी, भी वो यहाँ आजू बाजू में प्रतियोगिता होती है, एक बार कोई भी टीम अपनी चैंपियन होकर आती है। पिछली बार लूणी में हमारी कबड्डी की टीम पूरी लूणी क्षेत्र में चैंपियन हुई थी और यहाँ स्टेट लेवल के बच्चे हैं, यहाँ स्टेट लेवल के जाकर भी खेलते हैं।
तो जैसा कि इन्होंने बताया, आठ साल से लेकर साठ साल तक के व्यक्ति भी इस खेल के माध्यम से जुड़े हैं। तो ये बताता है कि खेल ने कैसे एक समाज को संगठित करने का काम किया है। भाई साहब, आपका नाम?
अर्जुन सिंह।
अर्जुन सिंह जी, आप ये बताएं कि अब जैसे भाई साहब ने बताया कि बुजुर्ग भी इस खेलों में हिस्सा ले रहे हैं, तो कैसा लग रहा है आपको?
ये अशोक जी ने बहुत अच्छा किया है। आज आठ से साठ साल के बच्चे, बुजुर्ग, लेडीज सभी ये खेलने का मौका मिला है और इतना आनंद आ रहा है जैसे पुरानी यादें आ रही है। ऐसे पहले कम समय में, मतलब पंद्रह बीस साल से हम देख रहे हैं, ऐसा मौका नहीं मिला है।
कम समय।
ये पहली बार ऐसा देखने को मिला है, बहुत अच्छा लग रहा है।
गेम को भूल गए लोग कि ये खेल क्या है। जो लोग अभी खेल है, रस्सा दौड़ है, रस्सा खेल हुई आता, कबड्डी है, खो खो है, फुटबॉल है, जो लोग उस गेम को भूल गए थे कि अभी गेम कहाँ है, कौन सा गेम चल रहा था पहले, अभी आज आज की तारीख में वो गेम वापस खेला जा रहा है। मैं धन्यवाद देता हूँ तो राजस्थान सरकार को, राजस्थान सरकार को धन्यवाद देने।
सभी ग्राम बहुत खुश है, बहुत खुश है, आनंद ले रहे हैं आज पाँच दिन से।
तो जैसा कि आपने देखा, यहाँ बच्चे से लेकर जो बुजुर्ग हैं वो इस खेल प्रतियोगिता के माध्यम से कैसे एकजुट हुए हैं और उनकी जो खुशी है वो अपनी चरम सीमा पर है। ये आपने इस पूरे खेल प्रतियोगिता के दौरान देखा होगा कि हर छोटे से छोटा बच्चा और महिला, बुजुर्ग सभी, और यहाँ तक इस प्रतियोगिता में जो सबसे उल्लेखनीय बात रही कि जो भामाशाह हैं उन्होंने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और अपनी इस भागीदारी से इस खेल आयोजन को पूरी तरीके से सफल बनाया। इस पूरे के पूरे खेल आयोजन से जो जिस हिंदुस्तान में क्रिकेट को लेकर इतनी दीवानगी थी, क्रिकेट को एक धर्म की तरह पूजा जाने लगा था, लेकिन इस खेल प्रतियोगिता के माध्यम से जो हमारे पारंपरिक खेल हैं, खो खो, कबड्डी, रस्साकसी, इनमें भी लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और कहीं ना कहीं यह अब एक बदलते हिंदुस्तान की तस्वीर है जो अपने जो पारंपरिक खेल हैं उनको वापस पुनर्जीवित करने में जरूर मददगार साबित होगी। कैमरामैन पंकज के साथ शैलेंद्र, India Tak.